Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching C N R I.
Dear friends, आज मैं आपको इस चैनल के बारे में बताना चाह रहा हूँ। इस चैनल की शुरुआत एक्चुअल में chemistry डाउट सॉल्विंग से शुरू हुई थी। स्टूडेंट को बहुत सारे डाउट आ रहे थे और बुक्स में उनको ऑथेंटिक डाउट करेक्शन नहीं मिल पा रहा था, ऑथेंटिक आंसर नहीं मिल पा रहा था और साथ ही साथ MINIMUM TIME MAXIMUM STUDY करनी थी। तो एक एक कॉन्सेप्ट लेके कि ऑथेंटिक नॉलेज देनी है और MINIMUM TIME में MAXIMUM STUDY करानी है, इस कॉन्सेप्ट के साथ इस चैनल की शुरुआत हुई थी। बाद में स्टूडेंट की डिमांड आने लगी कि सर ये वीडियो वो वीडियो, तो फिर डिफरेंट डोमेन के और डिफरेंट सब्जेक्ट के कई सारे वीडियो को इसमें अपलोड किया गया, जो कि क्लास फिफ्थ से स्टार्ट हैं। आप इसको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तमाम वीडियो हिंदी मीडियम के हों, चाहे वो इंग्लिश मीडियम के हों और आ, किसी भी लेवल के हों, लगभग सारे लेवल के वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। अभी तक लगभग अठारह सौ प्लस यानी अठारह सौ प्लस वीडियो जो है वो इस चैनल पर अपलोड किए जा चुके हुए हैं, जो कि डिफरेंट डोमेन के हैं। आप एक बार प्लेलिस्ट सर्च करेंगे, I hope कि आपके काम के वीडियो यहाँ पर मिल जाएंगे। आपका प्यार लगातार मुझे मिल रहा है और ये आगे भी मिलते रहना चाहिए, क्योंकि ये मोटिवेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट अभी के डेटा के हिसाब से, आज के डेटा के हिसाब से अगर मैं देखूं तो लगभग पचहत्तर परसेंट व्यूअर्स जो हैं वो इस चैनल के नॉन सब्सक्राइबर हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। केवल पच्चीस परसेंट व्यूअर्स ने ही सब्सक्राइब किया हुआ इस चैनल को। तो भाई सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है और अगर आपका कोई भी कमेंट्स है, कोई सजेशन है, तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्लीज़ इसको करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, कमेंट्स करते रहिए। आप भी मोटिवेटेड रहिए और मुझे भी मोटिवेटेड करते रहिए। बस यही आशा के साथ वीडियो शुरू करते हैं। आइए अब इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट समझते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि समीकरण B two C plus X H two O और gives Y B E O H whole twice plus C H four में से X तथा Y का मान क्रमशः होगा। ऑप्शन ए दिया है टू कॉमा फोर, बी दिया है वन कॉमा टू, सी दिया है फोर कॉमा टू और डी दिया है टू कॉमा वन। सही है ना? मतलब आपको एक समीकरण दे दिया गया और उस समीकरण को बैलेंस करना है, संतुलित करना है और ये बताना है कि ये x कितना होगा मान और y कितना होगा। तो चलिए पहले हम इसको देख लेते हैं और मैं शुरुआत से बता रहा हूं कि कैसे आप समीकरण को बैलेंस करते हैं, ठीक है ना। चलिए देखिए, देखो मैंने समीकरण यहाँ पे लिखा बी टू सी और प्लस हो जाएगा क्या, एक्स एच टू हो जाएगा और ये बनाएगा क्या, ये बनाएगा Y B E O H whole twice, ठीक है ना, और प्लस बना देगा क्या, सी एच फोर यानी मीथेन बना देगा।
सही। अब देखो जब भी आप संतुलित करते हो तो संतुलित करने पर आप पहले अंक यहाँ पर लिखिए और जब पूरे जब संतुलित हो जाए तब फिर आप यहाँ पर उसको लिखिए, सही है ना। तो चलो देखते हैं। देखो यहाँ पे B कितने हैं, टू हैं, और यहाँ पे B कितने हैं, Y हैं, इसलिए हम एक काम करते हैं कि B का मान टू रख लेते हैं। अभी ऐसा कर लेते हैं, एक काम आप और भी कर सकते हैं कि इस अभिक्रिया में आप यहाँ पर X और Y मत लिखो और आप यहाँ पर सीधे एच टू ओ लिख दो और यहाँ पर B E O H whole twice लिख दो, ठीक है ना, और यहाँ पर लिख दो क्या, सी एच फोर लिख दो, सही। अब देखो यहाँ पे बेरिलियम कितने हैं, दो हैं, यहाँ पे बेरिलियम कितना एक है, तो हमने यहाँ पे दो से इसको मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, ऊपर दो लिखेंगे, जब फाइनल हो जाएगा तो यहाँ पर लिखेंगे। अब बेरिलियम बैलेंस हो गया, बेरिलियम हो गया। कार्बन कितना है, एक है यहाँ पर, और यहाँ पर भी कार्बन कितना है, एक है, तो सही है। यहाँ पे बेरिलियम के दो परमाणु हैं, यहाँ पे बेरिलियम के दो परमाणु हो गए जब हमने दो से गुणा किया। यहाँ पे कार्बन का एक परमाणु है, यहाँ पे कार्बन का एक परमाणु हो गया, सही है। यहाँ पे हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं और यहाँ पे हाइड्रोजन के कितने, चार, तो ये हो गए, और दो ये और दो ये, यानी चार ये हो गए। बात को समझे ना भाई, इसको जरा देखो तो ये हो जाएगा two O H whole twice लिख सकते हैं ना। इसको जरा खोलो, अगर इसको देखो, इसको मैं अगर लिखूं two B E O H whole twice, अब इसको मैंने ओपन किया तो क्या होगा, दो तो मेरे को बेरिलियम मिले और क्या मिले, दो ओ एच होल ट्वाइस मिले। अब इसको भी जरा खोल दें तो इसको खोलेंगे तो क्या होगा, दो दूनी चार हो गया, यानी कि चार मेरे पास ऑक्सीजन है और चार मेरे पास क्या हाइड्रोजन है। तो अब चार हाइड्रोजन तो हमको मिल गए यहाँ से और चार मिल गए यहाँ से, यानी टोटल कितने मिल गए, आठ मिल गए। और मेरे पास हाइड्रोजन कितने हैं, दो ही हैं, यानी अगर मैं इसको चार से मल्टीप्लाई कर दूं, अगर मैं इसको चार से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास हाइड्रोजन हो जाएंगे फोर टू जा एट हो जाएगा, यानी चार दूनी आठ हो जाएगा, यानी आठ हाइड्रोजन उधर है तो आठ हाइड्रोजन इधर है। अब चलिए ऑक्सीजन को बैलेंस कर लेते हैं। ऑक्सीजन इसके हिसाब से कितने हो गए, चार हो गए, तो चार इधर हैं क्या, देखते हैं भाई, दो दूनी चार, भाई चार हो गए ना, चार ऑक्सीजन परमाणु हो गए ना भाई, दो और दूनी चार हो गए, ठीक है ना, तो कितना हो गया, चार ऑक्सीजन परमाणु हो गए, यानी अभिक्रिया ये बैलेंस हो गई। मतलब अब हम इसको लिख सकते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा फोर एच टू ओ, और इसको लिख सकते हैं यहाँ पर, और ये हो जाएगा two B O H whole twice. चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं, बेरिलियम कितने, दो हैं, यहाँ पे बेरिलियम दो हैं, कार्बन कितना एक है, कार्बन यहाँ पर एक है, हाइड्रोजन यहाँ पर आठ हो गए, हाइड्रोजन यहाँ पर चार हो गए हाइड्रोजन, और चार ये हो गए, आठ हो गए। ऑक्सीजन यहाँ पर चार हो गए, तो ऑक्सीजन यहाँ पर चार हो गए, दो दूनी चार, ठीक है, तो चार हो गए, यानी अभिक्रिया बैलेंस होगी। अब x का मान कितना है, चार है, और y का मान कितना है, दो है। तो चलिए देखिए यहाँ पर x और y का कुछ दिया हुआ है, x का मान चार है, y का मान दो है, यानी आंसर सी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाए।